हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रोशन और आप सभी का हमारे अपने रोशन टेक्स हिंदी में बहुत ही बढ़िया स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं 3 बेस्ट फ्लैगशिप किलर स्मार्टफोन्स के बारे में बात करने वाले हैं जो बजट कैटेगरीज में आते हैं। और दोस्तों अभी Flipkart का बिग सेविंग डेज स्टार्ट हो चुका है, यानी दोस्तों आज से जो Flipkart के प्लस मेंबर है उनके लिए Flipkart का बिग सेविंग डेज स्टार्ट हो चुका है। और दोस्तों जो ऑफिशियल बिग सेविंग डेज है वो 5 अगस्त से स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको 3 बेस्ट फ्लैगशिप किलर स्मार्टफोन्स के बारे में बताने वाला हूं जो आपको अंडर 25,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिलेंगे। और प्लस यहाँ पे जो दो स्मार्टफोन्स है वो आपको अंडर 20,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिलते हैं। ओके, तो दोस्तों इन स्मार्टफोन्स पे काफ़ी बढ़िया डिस्काउंट चल रहा है। तो दोस्तों Flipkart के बिग सेविंग डेज के वजह से यहाँ पे इन स्मार्टफोन्स पे यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा प्राइस ड्रॉप देखने को मिलता है। तो दोस्तों बिना किसी टाइम को वेस्ट ना करते हुए आज का हमारा यह वीडियो स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इन तीन स्मार्टफोन्स के प्राइस के बारे में बताने वाला हूँ, जो अभी प्राइस क्या चल रहा है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। और दोस्तों यहाँ पे इस वीडियो में मैं आपको इन स्मार्टफोन्स के की स्पेक्स के बारे में भी बताने वाला हूँ। ओके, हमारे लिस्ट में जो पहला स्मार्टफोन है उसका नाम है सैमसंग का गैलेक्सी F62। तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको रेगुलर प्राइस में 23 से 24,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिलता है। बट दोस्तों अभी Flipkart का बिग सेविंग डेज स्टार्ट हो चुका है, तो दोस्तों इसी वजह से इस स्मार्टफोन का जो अभी बेस वेरिएंट है वो आपको 18,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों अगर हम इस स्मार्टफोन के की स्पेक्स की बात करते हैं तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको दो वेरिएंट में देखने को मिलता है। पहला वेरिएंट 6 GB RAM 128 GB internal, दूसरा वेरिएंट 8 GB RAM 128 GB internal. तो दोस्तों अगर हम इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको 6.7 इंच का full HD plus super AMOLED display देखने को मिलता है। बट अनफॉर्चुनेटली इस स्मार्टफोन में आपको हाई रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले देखने को नहीं मिलता है। अगर हम इस स्मार्टफोन के कैमरास की बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है। रियर में 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलता है, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा देखने को मिलता है, 5 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है।
अगर हम सेल्फी की बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। तो दोस्तों आप इस सेल्फी कैमरा से 4K video को भी शूट कर सकते हो। तो दोस्तों अगर हम इस स्मार्टफोन के बैटरी के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको 7000 mAh की बैटरी देखने को मिलती है। अगर आपको बड़ी बैटरी वाला स्मार्टफोन चाहिए तो दोस्तों डेफिनेटली मैं आपको ये स्मार्टफोन रेकमेंड करता हूँ। तो अगर हम इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर की बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको एक्सिनोस का 9825 प्रोसेसर देखने को मिलता है। तो दोस्तों इस प्रोसेसर को 7 नैनोमीटर पे बनाया हुआ है और दोस्तों ये एक फ्लैगशिप प्रोसेसर है। अगर आपको एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन चाहिए अंडर 20,000 में तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपके लिए वन ऑफ the best होने वाला है। हमारे लिस्ट में जो दूसरा स्मार्टफोन है उसका नाम है realme X7 Max। तो दोस्तों यह स्मार्टफोन आपको ऑलमोस्ट 27 to 30,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिलता है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको दो वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं। पहला वेरिएंट है 8 GB RAM 128 GB internal वाला, उसका जो प्राइस है वो ऑलमोस्ट 27,000 के आसपास देखने को मिलता है। और दोस्तों जो टॉप वेरिएंट है वो 12 GB RAM का देखने को मिलता है और 256 GB का इंटरनल स्टोरेज टॉप वेरिएंट में देखने को मिलता है। उसका प्राइस है 30,000 रुपीज़। तो दोस्तों अगर आप इस स्मार्टफोन को Flipkart के बिग सेविंग डेज में बाय करते हो तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको Flipkart के बिग सेविंग डेज में 25,000 का बेस वेरिएंट मिलेगा और जो टॉप वेरिएंट है वो 28,000 के आसपास देखने को मिलेगा Flipkart के बिग सेविंग डेज में। अगर आपने बाय करने का प्लान किया है तो दोस्तों डेफिनेटली मैं आपको ये स्मार्टफोन रेकमेंड करूंगा, क्योंकि यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा प्राइस ड्रॉप देखने को मिलता है। अगर आप इस स्मार्टफोन को बैंक ऑफर के साथ बाय करोगे तो दोस्तों यह स्मार्टफोन आपको जो बेस वेरिएंट है वो 23,249 के प्राइस रेंज में देखने को मिलेगा और दोस्तों जो टॉप वेरिएंट है वो ऑलमोस्ट 25 to 26,000 के आसपास देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये मुझे काफ़ी बढ़िया डील लगी है। अगर हम इस स्मार्टफोन के की स्पेक्स की बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको 6.43 इंच की फुल HD plus 120 hertz की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको हाई रिफ्रेश रेट भी देखने को मिलता है। अगर हम यहाँ पे कैमरास की बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको रियर में ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है, 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा देखने को मिलता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पे सेल्फी की बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। अगर हम यहाँ पे प्रोसेसर की बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 1200 का प्रोसेसर देखने को मिलता है, जिसको 6 नैनोमीटर पे बनाया हुआ है। और दोस्तों ये एक फ्लैगशिप प्रोसेसर है। इसका जो परफॉर्मेंस है वो स्नैपड्रैगन के 870 के आसपास का परफॉर्मेंस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अगर आपको एक पावरफुल प्रोसेसर वाला स्मार्टफोन चाहिए तो दोस्तों मैं आपको यही स्मार्टफोन रेकमेंड करूंगा, क्योंकि यह स्मार्टफोन आपको काफ़ी बढ़िया डिस्काउंट के साथ देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों हमारे लिस्ट में जो तीसरा स्मार्टफोन है उसका नाम है POCO X3 Pro। तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको अंडर 20,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आपको एक Flagship smartphone under 20,000 में बाय करना है तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपके लिए वन ऑफ the best रहने वाला है, क्योंकि इस स्मार्टफोन में आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 860 प्रोसेसर देखने को मिलता है। तो दोस्तों स्नैपड्रैगन का 860 बहुत ही ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर है और दोस्तों ये एक ऐसा पहला स्मार्टफोन है जो आपको अंडर 20,000 के प्राइस में देखने को मिल रहा है, जिसमें आपको स्नैपड्रैगन का 860 का प्रोसेसर देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे अगर हम इस स्मार्टफोन के की स्पेक्स की बात करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इन स्मार्टफोन्स के वेरिएंट्स के बारे में बताता हूँ। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको 6 GB की रैम देखने को मिलती है और दोस्तों जो दूसरा स्मार्टफोन है, जो दूसरा वेरिएंट है, उसमें आपको 8 GB का रैम देखने को मिलता है। अगर हम इंटरनल स्टोरेज की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे हमें सिर्फ और सिर्फ 128 GB का ही इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलता है। तो दोस्तों अगर हम इस स्मार्टफोन के की स्पेक्स की बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको 120 हर्ट्ज का वेरी हाई रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है, बट अनफॉर्चुनेटली इस स्मार्टफोन में आपको सुपर एमोलेड का पैनल देखने को नहीं मिलता है। ये इस स्मार्टफोन का एक बड़ा कॉन हो जाता है। बट हाँ, अंडर 20,000 में हमें स्नैपड्रैगन का 860 प्रोसेसर देखने को मिल रहा है, जिसको 7 नैनोमीटर पे बनाया है। तो दोस्तों यहाँ पे आपकी गेमिंग बहुत ही तगड़ी होने वाली है। अगर आपको परफॉर्मेंस ज़बरदस्त चाहिए तो दोस्तों वो सब कुछ आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर हम यहाँ पे इस स्मार्टफोन के कैमरास के बारे में बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको रियर में क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है। मेन कैमरा 48 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। जो सेकंड कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड देखने को मिलता है। जो थर्ड कैमरा है वो 22 मेगापिक्सल के मैक्रो और डेप्थ कैमरा देखने को मिलते हैं। अगर हम सेल्फी की बात करते हैं तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में आपको 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। अगर आपको अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए, गेमिंग अच्छी होनी चाहिए, लैग फ्री होनी चाहिए अंडर 20,000 में, तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपके लिए वन ऑफ the best होने वाला है। तो दोस्तों अगर हम इस स्मार्टफोन के प्राइस की बात करते हैं तो दोस्तों इसका जो बेस वेरिएंट है वो आपको 19,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिलता है और दोस्तों जो टॉप वेरिएंट है वो ऑलमोस्ट 21,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिलता है। बट दोस्तों Flipkart के Big Saving Days में यह स्मार्टफोन आपको सिर्फ और सिर्फ 17,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप इस स्मार्टफोन के साथ बैंक ऑफर्स को भी इंक्लूड करते हैं तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको काफ़ी बढ़िया प्राइस के साथ देखने को मिलेगा, यानी दोस्तों काफ़ी बढ़िया डिस्काउंट इस स्मार्टफोन पे देखने को मिलने वाला है। ये थे हमारे लिस्ट के 3 बेस्ट Flagship smartphone. तो दोस्तों इन स्मार्टफोन्स पे काफ़ी बढ़िया डिस्काउंट चल रहा है। अगर आपको एक बजट Flagship smartphone बाय करना है तो दोस्तों मैं आपको यही 3 स्मार्टफोन रेकमेंड करूंगा। अगर आपको अंडर 20,000 में स्मार्टफोन चाहिए दोस्तों डेफिनेटली मैं आपको यही स्मार्टफोन रेकमेंड करूंगा, क्योंकि इन स्मार्टफोन्स पे Flipkart के Big Saving Days में काफ़ी बढ़िया डिस्काउंट देखने को मिलता है। प्लस अगर आप बैंक ऑफर्स को भी इंक्लूड करते हो तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको काफ़ी बढ़िया डिस्काउंट के साथ देखने को मिलते हैं। अगर आपने इन स्मार्टफोन्स को बाय करने का प्लान किया है तो दोस्तों मैं इन स्मार्टफोन्स की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो दोस्तों वहां पे जाके आप इन स्मार्टफोन्स को बाय कर सकते हो। आशा करता हूं आपको ये हमारी वीडियो काफ़ी बढ़िया लगी होगी। अगर बढ़िया लगी होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर दो। ओके तो दोस्तों तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।